गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग चैप्टर 9 water पढ़ेंगे। तो water क्या होते हैं स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता है। Water is very essential for us. Water जो है हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इसेंशियल है। क्यों? Because without water हम लोग सरवाइव करने की सोच भी नहीं सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप कुकिंग कीजिए, ड्रिंकिंग कीजिए, बाथिंग कीजिए या फिर आप कोई भी अदर वर्क कीजिए, बिना water के आपको पॉसिबल है? नहीं है। तो अब यूजेस ऑफ water क्या है? यूजेस ऑफ water क्या है कि cooking, drinking, bathing, washing, swimming, ये सभी जो है एग्जाम्पल्स है यूजेस ऑफ water के। अब इन सभी का जो यूज होता है, बिना water का ये संभव नहीं है, बिना water के ये वर्क जो है वो संभव नहीं है। तो हम कह सकते हैं स्टूडेंट्स कि water is our basic need. Water जो है हमारा बेसिक नीड है। नाउ बात करते हैं कि water क्या होते हैं, हो गया। Water जो है उसकी यूजेस क्या है उस पर भी हम बात कर लिए। तो अब पूछेंगे कि water जो है वो आता कहाँ से, sources of water क्या है, water कहाँ से आता है। तो स्टूडेंट sources of water में मेनली सबसे पहले हम लोग दो पॉइंट्स पे बात करेंगे, Surface water एंड सेकंड है Ground water. Surface water क्या होता है मैम? तो जो भी water हमारे ग्राउंड के सरफेस पे प्रेजेंट होता है हम उनको Surface water बोलते हैं। तो अब ये ग्राउंड पे water आता कहाँ से मैम? तो आपको पता है कि हमारे सोर्स जो होते हैं water के सोर्स, उनमें सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट और मेन सोर्स जिसको हम लोग बोल सकते हैं, main source of water is called rain. Rain को हम लोग मेन सोर्स ऑफ water बोलते हैं। आपसे अगर कोई पूछे कि मेन सोर्स ऑफ water क्या है तो आप आसानी से बोल सकते हैं कि रेन, बारिश जो होती है वो हमारा मेन सोर्स है water का। नाउ अब क्या होता है कि जब बारिश होती है तो हमारा जो water है वो क्या करता है कि वो फ्लो करके जाता है और लेक, रिवर, स्ट्रीम्स इन सभी में जाकर के फिल कर देता है, इन सभी में जाकर के भर जाता है और बाद में हम लोग उसी water को यूज करते हैं।
नाउ सेकेंड पॉइंट क्या है? सेकेंड पॉइंट क्या है? Ground water. अब Ground water कहाँ से आता है? जब भी बारिश होती है स्टूडेंट्स, तो बारिश होने के बाद कुछ वाटर्स जो है वो बहुत ज़्यादा डीप में डिग हो जाते हैं, जाकर उसमें जमा हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा अंडर ग्राउंड, मतलब ज़मीन के अंदर बहुत अंदर चले जाते हैं। उन water को निकालने वेल, हैंड पंप्स, इन सभी का यूज करते हैं और इससे हम उस water को बाहर निकालते हैं और अपने हाउस में यूज करते हैं। तो हम मेनली हम लोग जो है वो दो ही तरह के water के सोर्स से water प्राप्त करते हैं। पहला है Surface water, सेकंड है Ground water. Surface water और Ground water को जान लिए। अब एक पॉइंट आपको हम एक और बात बताना चाहेंगे स्टूडेंट्स कि जब भी बारिश होती है, बरसात के बाद हम लोग पानी को स्टोर करने के लिए डैम और कैनाल्स का यूज करते हैं, डैम्स बनाते हैं, जिससे कि हमारा जो रेन water है वो सेव हो सके और इन फ्यूचर हम लोग उसका यूज कर सके। तो स्टूडेंट्स, इसके अलावा a part of these two sources, इन दो सोर्सेस के अलावा हमारे पास एक और सोर्स है जिससे हम लोग water प्राप्त करते हैं। वो क्या है? हाई माउंटेन्स जो होते हैं उनमें स्नो और आइस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा जम जाते हैं और जब इन समर सीजन बहुत ज़्यादा सनशाइन करती है, बहुत गर्मी पड़ती है, तो क्या होता है कि वो मेल्ट होने लगता है और मेल्ट होके फ्लो करके वो चला जाता है रिवर में, पॉन्ड में, लेक में और हमारे जितने भी water के सोर्स हैं उन सभी में, और फिर उनसे हम लोग यूज करते हैं water को। तो ये तो बात हुई आपकी water के सोर्सेस की। अब आप बोलेंगे क्या मैम जो ये water है इन सभी water को हम लोग ड्रिंक कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर हम इस तरह की water जो कि Surface water में और Ground water में जो अवेलेबल है हम उनको अगर पियेंगे तो हम लोग बीमार हो सकते हैं, मे बी डाई, हम लोग मर भी सकते हैं स्टूडेंट्स। तो अब बात आती है कि हम लोगों को कैसे water को ड्रिंक करना चाहिए। हम लोगों को water को सबसे कॉमन एक वे है water को purify करने का कि हम लोग उसको बॉईल कर लें। Water को बॉईल करने के बाद water के जो जर्म्स होते हैं वो मर जाते हैं, वो फिर जर्म फ्री हो जाते हैं और जर्म फ्री होने के बाद हम उसको जब पीते हैं तो हम ना तो बीमार होंगे और ना ही कुछ होगा। साथ ही इसके अलावा हम लोग water प्यूरीफायर का यूज कर सकते हैं, water फिल्टर का यूज कर सकते हैं।
साथ इनके अलावा हम लोग को water को हमेशा एकदम क्लीन एंड कवर्ड टैंक में रखना चाहिए। किसी जगह पे अगर किसी भी कंटेनर में रख रहा है तो आपको देखना चाहिए कि वो क्लीन हो और वो ढका हुआ हो, कवर्ड हो, तभी उस water का यूज ड्रिंकिंग के लिए करना चाहिए। क्योंकि ज़्यादातर जो बीमारी होते हैं वो हमारे जो है water के खराब होने की वजह से, गंदे पानी पीने की वजह से हो जाते हैं। डायरिया हो या फिर और भी बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। Now students, इसके बाद एक पॉइंट और आता है कि हम लोग जब water की जब water इतना ज़्यादा प्रेशियस है, इतनी ज़्यादा कीमती है हमारे लिए, तो हम लोग water को सेव करना चाहिए। क्यों नहीं करते? सेव करना चाहिए, करते बहुत सारे बच्चे करते हैं, पर कुछ बच्चे होते क्या कि ब्रश कर रहे हैं और नल को खुला छोड़ दिए। ऐसा नहीं करना चाहिए। जब भी आप ब्रश कीजिए नल को बंद करके रखिए। साथ ही जब भी ज़रूरत ना हो आप नल बंद कीजिए। कोई आपसे बड़े भी हो, अगर वो नल खुला छोड़ के चले गए हैं, आप उनको बोलिए कि इस तरह से water वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि water जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा। इस water को सेव करने का एक और तरीका है। क्या तरीका है कि हम लोग जब भी रैन हो, जब भी बारिश हो, तो हम लोग बकेट में, कंटेनर में स्टोर कर ले water को, उसको हम लोग एनिमल्स को पानी को दे सकते हैं, या फिर हम लोग अपने क्लोथ्स को वॉश करने के लिए उसका यूज़ कर सकते हैं, यूटेंसिल को वॉश करने के लिए मतलब बर्तन धोने के यूज में ला सकते हैं, या फिर ये सब अगर नहीं कर सकते तो हम लोग प्लांट में उसको डाल करके उसका यूज कर सकते हैं। कि हमारा जो ब्लड होता है वो 83% water रखता है और हमारा ब्रेन जो है वो 75% और हमारे बोन्स 25% water रखते हैं। तो जब water इतना एसेंशियल है तो सबका हक बनता है कि हम लोग उसे सेव करके रखें और उसका सही यूज करें। Thank you so much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, साथ ही शेयर करें। Thank you so much.